नागरिकता विवाद पर rahul gandhi को लोकसभा की एथिक्स committee का नोटिस। राहुल से पूछा सवाल, क्या कभी खुद को ब्रिटिश नागरिक घोषित किया था?
अपनी सिटीजनशिप UK की कैसे दिखाई?
लालकृष्ण आडवाणी हैं एथिक्स committee के अध्यक्ष।
मामला तो गंभीर है, निश्चित रूप से गंभीर है।
RSS पर गुलाम नबी आजाद के दिए बयान पर आज संसद में हो सकता है हंगामा। BJP ने की congress को घेरने की तैयारी। BJP कर सकती है माफी मांगने की मांग। जेएनयू की प्रोफेसर निवेदिता मेनन के खिलाफ वसंत कुंज पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज। जेएनयू छात्र संघ के ज्वाइंट सेक्रेटरी सौरभ शर्मा ने प्रोफेसर पर भारत विरोधी स्पीच देने का लगाया आरोप। टर्की की राजधानी अंकारा में कार बम धमाके में 34 लोगों की मौत, 125 से ज्यादा घायल, बढ़ सकती है मरने वालों की संख्या। धमाके की किसी ने नहीं ली जिम्मेदारी। अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने नवीन जिंदल की कंपनी जेएसपीएल की रेटिंग घटाई, BB+ से रेटिंग घटाकर की D। JSPL की सफाई, रेटिंग गिरने की वजह महज तकनीकी आधार। jaipur के न्यू आतिश मार्केट के सनी मार्ट में जेडीए ने की कार्रवाई, 38 दुकानों को किया सील, भारी संख्या में पुलिस बल रहा तैनात। विधानसभा में बजट पर आज भी जारी रहेगी बहस, विपक्ष कर सकता है हंगामा। विपक्ष के सवालों का मुख्यमंत्री देंगी जवाब, कई नई घोषणाएं भी कर सकती हैं वसुंधरा राजे। राज्यपाल कल्याण सिंह के कोटा दौरे का आज दूसरा दिन। कोटा यूनिवर्सिटी के गोद लिए गांव डूंगरजिया का करेंगे दौरा, गांव में विकास कार्यों का गवर्नर लेंगे जायजा। पीसीसी अध्यक्ष सचिन पायलट का बाड़मेर दौरा, आज निजी कार्यक्रम में शिरकत करने के बाद दो जगहों पर जनसभा को भी करेंगे संबोधित। पूर्व मंत्री अमीन खान के घर जाएंगे पायलट। जी मीडिया की वेकअप इंडिया मुहिम को जबरदस्त रिस्पांस, मुहिम से जुड़ रहे हैं हजारों लोग। जेएनयू में देशद्रोही नारों के बाद बिगड़े देश के माहौल के बाद आप भी भेजें अपनी राय।
आवाज भी बुलंद होगी। देश में पिछले।